जावाज तालेब जाओ इनके लिए बहुत सांदार जाइन सात्यों मैं कमांडो जीवरास कमांडो डिफेंस एकेडमी के बारे में आज आपसे कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ कमांडो डिफेंस एकेडमी बिकानेर जीले में छत्रगड तैसिल के पास में 465 आरडी नामक कस्वे पर स्थित है यह बिकानेर से 120 किलो मेटर है और छत्रगड से 40 किलो मेटर है सूर्थगर्ड चत्रगड हाइवे के उपर इंद्रा गांधी नहयर के किनाले एकेडमी स्थित है दोस्तो इस एकेडमी का उद्गाटन पांच दिसम्बर को हुआ था पांच दिसम्बर से अब तक हमने भोती सांदा रिजल्ट दिया है फिजिकल के मामले में आज हम लोग राजस्तान के बेतरी सिक्षन संस्तान और परसिक्षन संस्तान में सामिल हो पा रहे हैं अभी हमने अब तक लगभग आठ बच्चों का रिजल्ट वेटेड है और दस बच्चे राश्तान पुलिस का फिजिकल क्लियर कर चुके थे और दो बुच्चों का दिली पुलिस में फिजिकल कलियर होगा है जिनका रिजल्ट वेटेड है और अभी अजमेर बड़ती के अंदर हमारे बेक टू बेक तीन बच्चे रनिंग की तीनों के तीनों सुपर एक्सलेंट है दोस्तों हमारे पास में तीन परकार के मेदान है चार्शु मीटर का ट्रेक का ताल वाला मेदान है कालिमिक्टी का साथ में हार्ड फिजिकल करने के बाद में जिन दोस्तों को सीन पेन या पाउं में दर्द होता है उनके लिए डिजेट मेदान की भी सुविधा उपलब्ध है साथी लोंग रनिंग के लिए जैसे हम लोग सुकुरवार याशनिवार को 20 से 25 किलोंट रनिंग में जाते हैं तब नहर के किनारे लंबी रनिंग करने जाते हैं तो वह भी एक भेतरिन मेदान का हिश्चा है दोस्तों एकेडमी में हम लोग तीन सिख सक है मैं फिजिकल ट्रेनर हूं और मेरे दो साथी इंदर सिंग चुवान और सुरेश जाखड दोनों के दोनों आरेस मेंस क्वालिफाई हैं और पिछला ऐसा ही दोनों का क्लियर था फिजिकल आउड थे तो दोस्तों दोनों ही अपने पढ़ाई के क्षेतर में बहुत ही सांदार और अग्रनी हैं दोनों डबले में बीड हैं और चुवान सेर बच्चों को जीके बुगोल और रिजनिंग बढ़ाते हैं और जाकर सर मेट साइंस में स्पेसलिस्ट हैं दोस्तों यहां पर आर्मी जीडी की कलासें अलग से चलती हैं साथ ही और स्सी की तेहरी भी बहुत ही सांदेर तरीके से करवाई जारी है लड़के और लड़कियों का सेपरेट परसिक्षन की वेश्ता है दोस्तों एकेडमी में सुईधा के नाम पर अच्छा खाना है हम तीन वक्त का खाना देते हैं सुबह नास्ते में दलिया है, लापसी है, पोहे है, प्रांथी है इस परकार का नास्ता लेते हैं दोपेर के खाने में चपाती है, डाल है और सलाद है रात तो चपाती और हरी सबजी खाने में मिलती है और एक्स्ट्रा बच्चा खाना चाहे तो उसके लिए भार नजदिक मार्केट से खरीद के खा सकता है और ग्रामिन क्षेतर होने की राते या भरपूर अच्छे दूज की वेश्टा भी है खुला वातावर्ण है रहने में हम लोग चारपाई और गद्दा एकेडमी की तरफ से उपलब्द करवाते हैं और एकेडमी में पूर्ण रूप से केमरों की वेश्टा है सारे बच्चे अंडर सिसी टीवी केमरा है और आरो के वाटर की सुईदा है और सबसे बड़ी बात यहां पर पीने का पानी सबसे स्वस्ट और अच्छा है माचल की पहाडियों का पानी इंडरा गानी नहर में चलता है वो पानी पीने के बाद बच्चे के गुटनों में पेट में दिकत नहीं होती तो पानी यहां का सबसे अच्छा माना जाता है तो बहुत ही सांदार रिकोर्ड मनाया है अकेडमी ने बहुत ही अच्छा फिजिकल है जिन बच्चों का टाइम 6 मिनट से अब हो था उनका आज 5 मिनट से डाउन है अभी तक आज मेरी अकेडमी में 110 चातर है किसी भी बच्चे का टाइम 6 मिनट से उपर नहीं है और हमारी अकेडमी के बेस्ट इस्टुडेंट चार बतीस है और चार बतीस और पांच मिनट के बीच में कम से कम 25 सातर है जो कि पांच मिनट और चार बतीस के बीच में अपना टाइम कवर करते हैं फीश के नाम पर बहुती कम फीश रखे हमने चार हजार रुपए महीने की फीश है यानि 133 रुपए में हम ये सारी सुविदाईं उपलब्द करवाते हैं इसके अलावा एक्स्ट्रा कोई चार्ज नहीं है बच्चा अगर दस दिन रहेगा तो हम दस दिन के पैसे काटेंगे चार अजार पूरे उसके जमाने करेंगे बच्ची फीश उसको वापिस दे दी जाएगी तो मैं आप सबसे निविदन करना चाहता हूं जो बच्चे बहतरी इन ट्रेनिंग पाना चाहरे हैं मेरे साथ में उनका श्वागत है आप एकेडमी पधारो हम आपको गारिंडी दे चाहरें क्योंकि भर्तियों का दोर चल रहा है बच्चे सही जगा पहुंचने बहुत जरूरी हैं अगर ये बर्ती का मोगा चुक गया तो उतका एक साल का केरियर खराब हो जाएगा तो दोस्तों वीडियो को लाइप करें सेर करें सब्सक्राइब करें अपने साथियों को दोस्तों को बेज़ें और एकेडमी के बारे में उन्हें बताएं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जैहिं दोस्तों नमस्ते